दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है फ्रेंड। दोस्तों मैंने पहले वीडियो में बताया था आपको, जिसमें क्रिस्टल का मैं बता रहा था, इससे पहले वीडियो में डायग्राम के बारे में फ्रेंड, ठीक है। स्कीमेटिक डायग्राम को आपको कैसे पढ़ना है, किस तरह से स्कीमेटिक डायग्राम को देख के रिपेयर करना है फ्रेंड, ठीक है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है फ्रेंड, अगर आप मोबाइल रिपेयर सीख रहे हैं, आप सीखना चाहते हैं, अगर आप मोबाइल रिपेयर में नए फील्ड में हैं, अगर आप बहुत ज़्यादा पुराना भी हो गए फ्रेंड, अगर स्कीमेटिक डायग्राम आपको पढ़ना नहीं आता तो इस वीडियो को देखें और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर ले फ्रेंड, ताकि ऐसी ऐसी लेटेस्ट वीडियो जो मैं बताता हूँ डायग्राम से रिलेटेड बहुत सारे, वो आपसे मिस ना हो फ्रेंड, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता देना चाहता हूँ फ्रेंड, ये जो आप देख रहे हैं पहले वीडियो में बताया था RESISTER का वीडियो, CAPACITOR का, COIL का, DIOD, ट्रांजिस्टर, ये चारों पांचों वीडियो जो है फ्रेंड वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप देखे नहीं देखे हैं तो सबसे पहले ये वीडियो को देख लीजिएगा और बिल्कुल डीपली से फ्रेंड, ठीक है, तभी आप कुछ समझ पाइएगा। और जो नहीं देखे हैं फ्रेंड, जो भाई नहीं देखे उसके लिए नॉर्मली मैं बना रखा हूँ, इसका सिंबल क्या होता है, क्या इसका चिन्ह होता है, सारा कुछ मैं बना रखा हूँ, किस चीज़ से इसको इंडिकेट किया जाता है फ्रेंड, ठीक है। इसको पूरा डायग्राम पढ़ने के लिए इतना नॉलेज होना ज़रूरत है, कम से कम इतना याद रहे आपको, तभी आप पूरा डायग्राम को पढ़ पाएंगे फ्रेंड, ठीक है। तो अगर ज़्यादा डीपली में जाना है, डीपली नॉलेज लेना है तो फ्रेंड इस इसका वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, resistor, capacitor, coil, diode, transistor का, तो वहाँ से देख लीजिएगा, आपको ज़्यादा समझ आएगा फ्रेंड, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बता देना चाहता हूँ RESISTER का। RESISTER को आर से सूचित किया जाता है। इसका जो है RESISTER का सिंबल ये होता है फ्रेंड, ठीक है, ये सिंबल है RESISTER का सिंबल। ऐसा डायग्राम में जब आप देखेंगे फ्रेंड तो आपको इस तरह का दिखेगा RESISTER, ठीक है, RESISTER ऐसा दिखेगा, आर से सूचित किया जाता है इसको, सिंबल इसका ये होता है RESISTER का। कहीं कहीं ऐसा भी देखने को मिल जाएगा आपको RESISTER में, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं CAPACITOR। CAPACITOR को सी से सूचित किया जाता है। डायग्राम में आपको सी भी लिखा मिल सकता है और कैपे CAPACITOR CAPACITOR को सी से सी भी लिखा मिल सकता है। उसके बाद ये ये जो आप देख रहे हैं ऐसा भी आपको डायग्राम में मिलेगा फ्रेंड, ठीक है, और ऐसा भी मिल सकता है। इसलिए आपको ये सारा कुछ याद रखना। अगर डायग्राम ऐसा मिलता है तो आपको तुरंत दिमाग में आना चाहिए कि CAPACITOR है ये फ्रेंड, अगर ऐसा मिल जाए तो आपको CAPACITOR. उसके बाद COIL आते हैं फ्रेंड, ठीक है। COIL को एल से सूचित किया जाता है, COIL को एल से, और रिंग रिंग टाइप का आपका बना होता है, COIL इसी को बोला जाता है फ्रेंड, ठीक है। ऐसा आपको अगर जहाँ मिले तो आप समझ जाइए कि ये COIL है फ्रेंड, एल से सूचित किया जाता है। अगर एल लिखा रहे तो समझ जाइए आपको COIL है, ठीक है। ये DIOD, डी भी या एच से सूचित किया जाता है। DIOD का ये चिन्ह होता है, ठीक है, ये जो आप देख रहे हैं ये चिन्ह होता है। DIOD आपको मिलेगा, बहुत मिलता है DIOD, बहुत ज़्यादा DIOD मिलता है, ऐसा भी सिंबल हो सकता है फ्रेंड, ठीक है। उसके बाद आता है ट्रांजिस्टर। ट्रांजिस्टर को क्यू टी भी एच या डी से सूचित किया जाता है। ज़्यादातर आपको डी मिल जाएगा, ठीक है। DIOD में भी ज़्यादातर डी ही मिलता है, वैसे ये ज़्यादातर आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब ये ज़्यादातर फ़ोन में यूज नहीं होता है फ्रेंड, ठीक है। ज़्यादातर ये होता है DIOD, COIL, CAPACITOR, RESISTOR, ठीक है। इसका सिंबल ट्रांजिस्टर का ये होता है, बट कहीं कहीं अगर मिल जाए तो आपको दिक्कत ना हो, इसलिए मैं बता दिया हूँ, ठीक है। ये देखिए आपको थ्री लेग वाला जो मिलता है वो ट्रांजिस्टर होता है फ्रेंड, ठीक है। तो फ्रेंड मैं दिखा दे रहा हूँ। सबसे पहले आपको RESISTER, RESISTER का मतलब कहीं आर अगर लिखा आ रहा है, ठीक है, अगर आर लिखा हो तो आप समझ जाइए सीधा कि आपका RESISTER हो सकता है। अगर ऐसा दिखे तो भी आप समझ जाइए RESISTER ही होगा। CAPACITOR सी अगर मिले तो भी ऐसा ही समझ जाइए कि RESISTER. CAPACITOR, CAPACITOR को सी से सूचित किया जाता है तो सी CAPACITOR ही होगा। अगर ऐसा भी दिखे तो समझ जाइए CAPACITOR. COIL, COIL मुरा मुरा रहेगा, अगर एल लिखा रहेगा तो भी COIL, अगर ऐसा आ जाए दिखे जाए तो भी COIL है फ्रेंड, ठीक है। तो ये देखिए ऐसा ऐसा आपको दिखे DIOD ज़्यादातर डी मिलता है, ठीक है। DIOD के जगह ज़्यादातर डी मिलता है, ऐसा मिलेगा DIOD. ये भी बना रहता है सिंबल, इसे दिक्कत नहीं आएगा अगर याद कर लेंगे फ्रेंड, बहुत ज़्यादा एग्जैक्टली है, क्योंकि मैं एग्जांपल के तौर पे मैं दिखा दे रहा हूँ आपको। एग्जांपल कुछ डायग्राम में मैं दिखा दे रहा हूँ कैसा आपको देखने को मिलेगा, और इसको याद कर लें। और ये जो वीडियो मैं बताया हूँ फ्रेंड, ये वीडियो को आप पूरा देख लीजिएगा फ्रेंड, पूरा रीड कर लीजिएगा और फुल समझ जाइएगा क्या प्रॉब्लम है, कैसे समझना है, किस तरह से, ठीक है। तो चलिए मैं डायग्राम के थ्रू आपको कुछ दिखा दे रहा हूँ। डेस्कटॉप पर चलते हैं, ठीक है। ये देखिए आप जो ये डायग्राम देख रहे हैं फ्रेंड, ये स्पीकर का है, ठीक है। ये स्पीकर का डायग्राम है फ्रेंड, और स्पीकर का है फ्रेंड, मैं थोड़ा लाइट बंद कर दे रहा हूँ। ये देखिए फ्रेंड, ये जो आप देख पा रहे हैं, मैं दिखा रहा हूँ, ये देखिए ये जो आप देख रहे हैं ये स्पीकर का है फ्रेंड, ठीक है। ये देखिए एस पी के लिखा हुआ, एस पी के मतलब स्पीकर का है ये, ठीक है। ये फर्स्ट पॉइंट हुआ, ये सेकेंड हुआ, ठीक है। इसमें माइनस प्लस नहीं देखा जाता है, वैसे उल्टा पुल्टा कहीं भी वायर को लगा सकते हैं फ्रेंड, ठीक है। तो हमें डायग्राम पढ़ना है फ्रेंड, ठीक है। तो वो जो मैं दिखाया था अभी, सबसे पहले फर्स्ट, ये फर्स्ट ट्रैक लेते हैं ऊपर से और यहाँ देखते हैं ये बिंदा आ गया, तो इसका मतलब ये नीचे जा रहा है, तो कुछ ना कुछ यहाँ लगा होगा। ये देखिए नीचे आए, इसका सिंबल क्या होता है, सी, यहाँ सी लिखा हुआ है, सी सी भी लिखा हुआ है और ऐसा सिंबल, तो इसका मतलब ये CAPACITOR हुआ फ्रेंड, ठीक है। उसके बाद फिर यहाँ नीचे ये ग्राउंड कर दिया गया, इसका मतलब है कि इसको इस साइड से आके यहाँ ग्राउंड कर दिया गया। इसके आगे चलते हैं हम, क्या हमें कुछ मिलता है क्या इसके आगे? ये देखिए, ये ऐसा वाला सिंबल क्या था फ्रेंड, ठीक है, ये क्या था याद है? ये COIL है फ्रेंड, ठीक है, ये COIL है। ऐसा वाला अगर कहीं भी दिख जाए तो ये COIL है फ्रेंड। एल लिखा भी है, L five double zero four, ये वाई एल है, ठीक है, COIL है ये, इसका मतलब। इसके आगे चलते हैं, ये देखिए यहाँ कुछ लगा हुआ है तो नीचे चलते हैं। ये क्या है फ्रेंड? जेड डी, आपको बताए थे ना, ये डी जेड डी DIOD होता है फ्रेंड, ठीक है। ये सैमसंग में ही इतना ज़्यादा कंपोनेंट लगा के देता है, बाकी में नहीं लगा के देता है इतना ज़्यादा, ठीक है। ये देखिए जेड डी। उसके बाद आ जाते हैं, चलते हैं आगे। उसको इसके बाद इसको ग्राउंड कर दिया गया है फ्रेंड, ठीक है। ये देखिए इसके बाद यहाँ क्या है, उसके बाद यहाँ बिंदा आ गया। उसके बाद नीचे आते हैं तो ये CAPACITOR लगा हुआ है, इसको ग्राउंड कर दिया गया है। फिर उसके आगे चलते हैं, ये देखिए ये क्या है, RESISTER है फ्रेंड, ठीक है। मैं बताया था ना आपको RESISTER के बारे में, ये देखिए बिल्कुल यही RESISTER है। अगर ऐसा सिंबल दिखे तो आपको समझ जाना है कि ये RESISTER है फ्रेंड, ठीक है। उसके बाद इसको ग्राउंड कर देना कर दिया गया। उसके बाद इसमें कुछ भी नहीं है। फिर इसके दो नंबर में चलते हैं, ये दो नंबर वाला है तो ये चलते हैं। सबसे पहले आते हैं यहाँ आगे लाइन पे, उसके बाद नीचे जाते हैं, कौन सा लगा हुआ, ये CAPACITOR लगा हुआ है, सी लिखा हुआ है और ऐसा सिंबल है CAPACITOR ये। उसके बाद आगे चलते हैं, ये देखिए इसका मतलब है ऐसा COIL है, इसका मतलब एल भी लिखा हुआ है, COIL भी है। ये देखिए, ये देखिए इसको आगे चलते हैं, यहाँ मिल गया हमें। इसके नीचे चलते हैं डी जेड, ये DIOD लगा हुआ है फ्रेंड, ठीक है, ये DIOD है। उसके बाद फिर आगे चलते हैं, ये देखिए यहाँ नीचे क्या है, सिंबल, ऐसा वाला सिंबल जो दिखाई दे ये CAPACITOR का है और सी भी लिखा होता है, ठीक है। ये देखिए इसका मतलब है फ्रेंड, ये देखिए यहाँ भी RESISTER है, ऐसा वाला सिंबल बना हुआ, मतलब ये हमको दिखाने का मतलब, एग्जाम्पल दिखाने का मतलब ये हुआ फ्रेंड, ठीक है, ये हुआ कि वो जो मैं दिखाया उसको उसको याद करना होगा फ्रेंड, ठीक है, थोड़ा दिमाग में रख लीजिए उसको। पूरा डायग्राम इसी पे है फ्रेंड, वही चार पांच जो है उसी पे पूरा डायग्राम आपको देखने को मिलेगा फ्रेंड, ठीक है। पूरा डायग्राम जो है आपको वही पे देखने को मिलेगा, कहीं भी आप चले जाइए वही डायग्राम आपको देखने को मिलेगा। ये देखिए फ्रेंड, ये भी देखिए यहाँ भी है आर RESISTOR, ठीक है। उसके बाद ये देखिए डी जेड DIOD है, ये देखिए सी CAPACITOR, ऐसा सिंबल है बना हुआ, ऐसा देखिए RESISTOR, ये सारा कुछ इसी पे है फ्रेंड, ठीक है। तो दोस्तों हम अगर आप नए हैं, अगर आप सीखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें फ्रेंड। नीचे जो बेल आइकन दिखाई दे रहा है वहाँ पर सब्सक्राइब का बटन है फ्रेंड, वहाँ सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसी ऐसी लेटेस्ट वीडियोज है फ्रेंड आपसे मिस ना हो। और ये जो लॉकडाउन का ऐलान किया गया फ्रेंड, आपके लिए किया गया है और इसका समर्थन करें और घर में रहें और इस चीज़ को टाइम वेस्ट ना करें, आप सीखें फ्रेंड, ठीक है। इतना अच्छा टाइम कभी नहीं मिलेगा फ्रेंड। ये देखिए पूरा आपको स्कीमेटिक डायग्राम पढ़ना सिखाऊंगा इसमें फ्रेंड, ठीक है। पूरा स्कीमेटिक डायग्राम जो है आपको पढ़ना सिखाऊंगा, किस तरह से आप रिपेयर कर पाएंगे, ठीक है। ये देखिए फ्रेंड पूरा फुल्ली, कहीं आपको दिक्कत नहीं आएगा फ्रेंड, ठीक है। इस वीडियो को देख लीजिए फ्रेंड और फुल वॉच कीजिएगा फ्रेंड। कल से हमारा वीडियो कंटिन्यू एक दो ज़रूर आएगा फ्रेंड, ठीक है। अगर आपको कोई भी दिक्कत आ रहा हो तो हमें कमेंट कीजिए, WhatsApp group है उसमें ज्वाइन होइए और वहाँ से हमें क्वेश्चन कीजिए, आपको ज़रूर से ज़रूर रिप्लाई दूंगा फ्रेंड, ठीक है। Thanks for watching friend, हमारे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और प्यार दीजिए और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें friend. Thanks for watching friend, हमारे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।